Hi everyone, welcome to Suja's kitchen. आज हम बनाएंगे Bel Fruit से एक सिंपल सी रेसिपी। ये दिवाली के टाइम पे ज़्यादा मिलता है। इंग्लिश में इसे Woodapple करके भी बोलते हैं। और मैंने यहाँ पर दो फ्रूट लिया है, बेल का फ्रूट। इससे एक खुशबू आता है अच्छा सा, तो आप समझ लीजिएगा एक खुशबू आ गया तो ये खाने के लिए तैयार है। अगर आपको लगा ये कच्चा है, खुशबू नहीं आ रहा है, तो क्या करना है, इसे कप, सफ़ेद कपड़े से कवर करके दो दिन धूप में रखना है, तो ये अच्छे से पक जाएगा और खाने के लिए तैयार होगी। इस फ्रूट से बहुत सारा वैरायटी बनाते हैं, मगर मैं आज बना रही हूँ दो मिनट में फटाफट बनने वाला रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए, मैंने दोनों फ्रूट को इस तरीके से तोड़ देती हूँ। ये जो अंदर का पल्प है ना, ये सॉफ्ट रहता है और इसमें जो सीड्स है ना, वो भी बहुत अच्छी रहती है हेल्थ के लिए, तो इसे फेंकना नहीं, इसके साथ ही खाना चाहिए। तो ये देखिए, मैंने तोड़ दिया दोनों फ्रूट को, फिर एक बोल में निकाल देती हूँ। जब मैं छोटी थी तब मेरे मम्मी ने ज़्यादा बना के खिलाती थी, इतना टेस्टी बनती है, मुझे तो बचपन का ही याद आ रही है, इतना टेस्टी लगती है। ये देखिए, मैंने दोनों फ्रूट को तोड़ दिया और अंदर का पल्प निकाल दिया। ये देखिए, ये सॉफ्ट है और इतना खुशबू सा स्मेल आ रही है इसमें से, बहुत अच्छा रहता है। तो आप अभी क्या करेंगे, इस तरीके से आप इसे अच्छी तरह से स्मैश करना है। फिर इसके साथ ही ऐड करेंगे एक चौथाई छोटे चम्मच नमक, और यहाँ पर मैंने गुड़ लिया है एक कप जितना। इसमें से पहले मैंने आधा इतना ही डाल देती हूँ, फिर कम लगा तो और ऐड करना है। फिर गुड़ और नमक के साथ अच्छे से मिक्स करना है। जैसे ही मिक्स करते रहोगे ये पानी छूटता है, मतलब एकदम सॉफ्ट बनती है। इसमें विटामिन सी भरपूर है और कफ की प्रॉब्लम है तो इसमें रेड शुगर मिक्स करके जूस बना के पी सकते हैं, कफ की समस्या दूर होगी। इस फ्रूट को बच्चों को तो ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ये मेमोरी पावर इम्प्रूव करता है। और समर में ना सिर्फ गुड़ ऐड करके जूस बना के लिया तो शरीर को ठंडक भी मिलेगी। ये फ्रूट सभी जगह पर नहीं मिलता है, अगर मिला तो ज़रूर इसे मिस मत करिएगा, इस तरह बना के लीजिए, बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए। इसका जो पल्प कितना मिल इसका जो पल्प कितना रहता है ना, उससे आधा मात्रा में गुड़ ऐड कर दीजिएगा। इसमें जो सीड्स है ना, वो खाने में एकदम क्रिस्पी रहता है और पल्प सॉफ्ट रहता है। ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहता है, बहुत टेस्टी लगती है।
आपको पता चलेगा इसका टेस्ट का मज़ा। अभी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। ये देखिए, ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। मैंने जो छिलका निकाला था ना, इसके अंदर ही डाल के सर्व कर रही हूँ। ये दो घंटे के बाद खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है। मैं तुरंत खाने के लिए ले रही हूँ क्योंकि कंट्रोल नहीं हो रहा है। इसका जो फ्लेवर, खुशबू इतना मस्त आ रही है तो मैं अभी खा लेती हूँ। आप इस टेस्टी रेसिपी को बना के देखिए, फिर मुझे कमेंट में बताइए ये रेसिपी आपको कैसी लगी।
मेरे रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए। मेरा न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिलेगा। फिर मिलेंगे और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।